दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज का हमारा विषय है allergic rhinitis के बारे में। allergic rhinitis का ट्रीटमेंट क्या है, परमानेंटली आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में समझेंगे। जो जागेंगे वो पाएंगे और जो सोएंगे वो खो जाएंगे। यानी कि जो लोग इस वीडियो को अंत तक देखते हैं, बड़ी बारीकी से समझते हैं, उन सभी के लिए इस वीडियो में बहुत ही कमाल की मेडिसिन मैं बताने वाला हूं। और जो इस वीडियो को बीच में छोड़कर चले जाएंगे वो हमेशा सोते रहेंगे, तो उनके लिए ऐसी कोई भी मेडिसिन वो नहीं समझ पाएंगे जो उनको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। allergic rhinitis होता क्यों है, सबसे पहले ये समझ लेते हैं। allergic rhinitis होने के कई सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण होता है डस्ट होना। जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं और अगर थोड़ा बहुत डस्ट के कांटेक्ट में आते हैं, धूल मिट्टी के कांटेक्ट में आते हैं, तो आपको छींक आना स्टार्ट हो जाती है, आपको नाक में खुजली होना स्टार्ट हो जाती है, आंखों से पानी स्टार्ट हो जाता है, नाक से पानी स्टार्ट हो जाता है, आंखों में जलन स्टार्ट हो जाती है और आंखों में खुजली स्टार्ट हो जाती है, आंखें लाल भी हो जाती हैं। तो ये सबसे पहला कारण हुआ। इसके अलावा कई ऐसे कारण होते हैं जैसे खाने पीने की चीज़ें एलर्जी, फल फ्रूट से एलर्जी होना। कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको थोड़ा बहुत धूप में गए, धूप में आने की वजह से लौट के आते हैं जब, तो भी उनको गर्मी की वजह से एलर्जी की कंडीशंस हो जाती है। कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको जेनेटिक होता है, जैसे कि उनके घर में किसी को, माता पिता को एलर्जी है और बच्चों में आ जाती है। जैसे मान लीजिए मुझे है तो मेरे बच्चों में जाना स्वाभाविक होता है, तो ऐसे भी एलर्जी आ जाती है, ऐसे भी एलर्जी नई पीढ़ी में चली जाती है। तो कई सारे इसके कारण हैं। कई ऐसी शरीर में सेल्स होती हैं जिनकी वजह से एलर्जी हो जाती है, एंटीबॉडीज़, एंटीजन रिएक्शंस होते हैं। ऐसी कंडीशन में आपको एलर्जी होने के चांसेस फुल होते हैं। कई ऐसी बीमारियां होती हैं जैसे रेस्पिरेटरी से रिलेटेड बीमारियां होना, नोज से रिलेटेड बीमारियां होना, जो हमारी नाक है उसका पर्दा टेढ़ा हो जाता है, सात आठ तरह का बीमारी होती है इसकी वजह से, बीच में से टेढ़ा होना, नीचे टेढ़ा होना, ऊपर टेढ़ा होना, या फिर वहाँ पर सूजन आ जाना, वहाँ पर पस जम जाना, कई सारे ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से आपको एलर्जी जैसी कंडीशन बन जाती है। अब समझ लेते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। सबसे पहले ट्रीटमेंट होता है आर एटी फोर। जब आप इसे लेते हैं, ये डॉक्टर रेकवे का है, जर्मनी ब्रांड है, और इसे आप अगर यूज करते हैं, जैसे जैसे आप इसे यूज करेंगे आपकी समस्या धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। आपको यूज कैसे करना है इसको मैं आपको बता देता हूँ। खाना खाने से पहले या तो एक घंटे पहले यूज करें या फिर खाना खाने के दो घंटे बाद यूज करें। बीस बूंद आपको आधे कप पानी में लेना है। आधा कप पानी नॉर्मल होना चाहिए, ना तो गर्म होना चाहिए ना फ्रिज का पानी होना चाहिए। तो नॉर्मल पानी में बीस बूंदें आपको डालनी है और उसे पी लेना है। दिन में चार बार आप इसे ले सकते हैं। जैसे जैसे आपकी समस्या कम होती जाए, ठीक होते जाए, जैसे जैसे उसका ट्रीटमेंट का डोज है वो कम करते जाए। जैसे कि एक महीने लेने से आपकी समस्या आधी हो गई है, तब आपको फिर एक महीने तक और इसको कंटिन्यू करना है। इसके बाद में अगर आपकी समस्या ठीक हो जाती है तो फिर आप दिन में दो बार कर दीजिएगा, यही डोज को जब आपकी समस्या बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हो जाती है उसके भी सात आठ महीने तक आपको कंटिन्यूएशन में लेनी है, दिन में एक बार। तो आप ऐसे इस तरीके से अपनी rhinitis को, allergic rhinitis को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ अलग से मैं होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाला हूँ जो आपको लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, जो सूटेबल मेडिसिन है वो आप ले सकते हैं। जैसे कोई पेशेंट्स मोटा है, उसको बहुत ज़्यादा फैट है, बहुत ज़्यादा वजन है, तो ऐसे पेशेंट में कैलकेरिया कार्ब थर्टी पोटेंशियल में दिन में दो बार उसको सुबह शाम लेनी चाहिए, खाने खाने से या तो एक घंटा पहले या फिर एक घंटे बाद। इसे जैसे जैसे आप उपयोग करेंगे तो आपको इन सारी बीमारियों से राहत मिल जाएगी। याद रखें कि या तो आर एटी फोर को यूज करें या फिर आप इन्हें यूज करें। इसके साथ में कोई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनका वज़न कम है, लिन थिन है, बहुत ज़्यादा पतले दुबले हैं, तो ऐसी कंडीशन में उनको नेट्रम म्यू थर्टी पोटेंसी में दिन में दो बार ले सकते हैं। डेढ़ दो महीने के लिए आप कंटिन्यूसली कीजिए, ये हर तरह की एलर्जी में काम आती है। इसके साथ में आप आर एटी फोर यूज कर सकते हैं। कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको वाटरी नोज होता है, यानी कि नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है। ऐसी कंडीशन में उन पेशेंट को एलियम सेपा थर्टी पोटेंशियल में दिन में दो बार लेनी चाहिए। ये पंद्रह दिन तक आप लेते हैं तो एक्यूट कंडीशन में बिल्कुल ठीक कर देगी। तो आज का ये विषय है allergic rhinitis treatment आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिएगा, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। और अगर वीडियो आपने लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को शेयर करते रहें। बाय बाय, ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।